दोस्तों दो तीन दिन पहले एक सब्सक्राबर ने मुझे डीवीडी के पीसीबी से रिलेटेड एक कमेंट करी थी कि सर्फ पीसीबी में जो कोडिंग रहती है उसे समझा दें साथ यहीं उनका कमेंट था तो यहां पर मैं आज आपको जो पीसीबी में कुछ कोडिंग लिखी रहती है जो कमपोनेंट की कोडिंग तो मैंने इससे पहले वाली वीडियो में आपको किलर कर दी लेकिन यहां पर बताऊंगा कि कुछ कनेक्टर होते हैं कुछ वोल्टेज की कोडिंग वगरे रहती हूँ आपको मैं समझाने के कोशिश करूंगा बेसिक बेसिक जो सब्सक्राइब करते हैं तो कॉमेंट इसमें भी बहुत सारी मेरे पार कमेंट आती रहती है तो सबसे पहले करता हूँ देखिए यहां पर पॉम्पोनेंट की कोडिंग मैं मैंने और लड़ी समझा के रखी वीडियो नहीं देख लें अभी आपर देखिए जो हमारा कि कोडिंग सीन अब वहां पर देखिए और वहां पर देखिए एक ज़ो आपको देखना ऊंप द्रके है अब यहां पर देखिए यह तो common चीज़े थी आप आपको बताता हूं यहाँ पर देखिए जितना वोल्ट जहां से output होगा उसके just बगल में उतना ही लिखा रहता है आपको यहाँ पर देख रहे हैं देख लेकिन कोशिच करोंगा पूरी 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 दिखाने की जैसे यहाँ से निकल रही है one two three four four five six six वायर निकल लिए तो इसके just बगल में लिखा रहता है first वाली वायर के बगल में लिखता है five volt तो वासे five volt और कापी सारे लोग पूछते जी और gnd का मतलब क्या होता है देखिए जी और gnd का मतलब होता है negative जो इस बोड़ से negative वायर निकल लिए उसको ground या जी एंड कह बहुत सारे जो नए सिक्रे होता है उनको यहीं पता नहीं होता कि gnd और g क्या होता है तो क्लियर कर दिया मने ground होता है तो positive five volt यह निकलेगा फिर जी और ग्राउंड फिर यहां से 24 लिखा तो 24 वोड निकलेगी फिर बार लिखा तो बार्र लिखा तो g और ground एक ही हे जो यहा तो इसको पढ़ सकते हैं तो इतना इजी और सिंपल है तो कापी सारे लोग समझनी बाते हैं तो उनके लिए हेल्फूल वीडियो हो गई चाहिए और फीजिव इस तरीके से लिखावा है यहां पर देखिए यहां पर एक LED होती है तो इसके बावर के लिए तो यहां पर यहां पर और और नीचान बनेया हुआ है लोक है तो लहोग जो चैनल लोग हो जाएंगे हो अपर है लिड हो तरी के से बनाका गए रखावा है अब हैं यह जो स्वीच है इसके देश्ट बдел में लिखा वा है मनू का स्वीच है मस्वीब का स्विच' है यह वोल्य का स्वीच व है और वहां पर एक चीज और है एक डेंजर का दोट के रिखेंब से इनुद्इश तो ह пошता है इसके प्राइमरी से करता है तो है हिया पर high voltage का जो है दिक्क्ट रखरार है इसलिए इसमें इसमें ल्चा याता है कि आप इसको छोए ना से सेक्ट्री शेक्षेन को आप छूव सकते हां से कोई दिक्क्कत नहीं लेकिन प्रांवर्म проблем को छोऊना विल्कुल होगी इस का connector से आईगी ठीक है कभी-कभी दो connector देखने को मिलते एक ज़स्ट इसके बगल में होगा वो होगा switch का तो एक power का connector होगा उसके just बगल में switch का connection connector होगा तो उस जगह पर आप switch को connect कर सकते हो या उसको sort करके switch के さंब sport बना सकते हो अभी कि मैं और क्या इसमें देखने लायक है बाकी तो समझा रखा मैंने आपको यहां पर देखा है जो उसल्शाफ प्रेस दे रखा तो यहां से वायर होंगी एक दो तीन चार पॉच्छ है साथ आट नो दस तो यहां पर इस तरीके से इसमें हर वायर के आगे लिखावाइब जो फर्स नंबर का है देखिए यहां से यह वन है ना यह वन है और यह टैन है इस तरीके से गिनेंगे हम बिल्कुल लिखा भी होता है एक मिन आपको दिखनी रहोगा मैं दिखा देता हूँ अब यहां पर दिखे यह वायर के संख्या दस है और यहां पर दिया गया है यह दस यहां पर वायर है तो गिनेंगे कैसे तो यहां पर एक लिखाया तो यहां से गिना स्टार्ट करेंगे और यह टैन यहां पर इसका मतलब है छठा है 3.3 वोल्ड का सात्वा है 3.3 8 3.3 नवा ग्राउंड और दस्वा पावर का मतलब पावर इंडिकेटर जो जलेगा उसका है तो इस तरीके से आप बता के रखावा इस तरीके से आप इसको समझ सकते पढ़ सकते हैं तो काफी एजी है अब यहां पर एक सब वूफर की क लिखा है तो यह वॉल्यूम कंट्रोल का कनेक्टर है यह जो एरो भी बना के रखा है इनने देखी एरो बना के रखा है यह वॉल्यूम कंट्रोल इसमें लगेगा वॉल्यूम कंट्रोल स्वीच बोले इसमें लगेगा कहीं पर बारह जिरो बारह भी लिखा हो सकता है तो य यहां पर वूफर का this to happen यहां से देखिए यहा पर एस पी लिख्या तो यहां से ओट पूट हो गए यहां से लेफ्ट यह राइट कर घ्रावंचज खिंड ठीक है यहां से स्पिकर वाठत होंगे और क्या है इसमें बाकि यह कंपदी योंड फावाई मौ यहां लेट कर एक किट है मेरे पास इसमें देखिए यहां पर लिखा हुए बी प्लस यह बी प्लस यह बी प्लस बी मैस मतलब बैटरी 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 पॉस्टिव और बैटरी निगेटिव यहां पर लगना है बाकी यहां पर एलेडी जहां पर लिखा रहेगा वहां पर एलेडी का जो न जो है यहां पर भी USB लिखावा आपको मिल सकता है अब यहां पर एक Bluetooth kit है मेरे पास इसमें भी लिखा है तो यहां पर यह जो चार वायर निकल दी है इसमें कौन मतलब कौन सी वायर हमारी क्या काम करेगी यह सब इसके जश्ट सब्सक्राइब क्या अपे तो निकार निचे लिखा आउट पूर्ट और यह एक है क्राउसिफा आउट्पर यह以 दूण मतलब यह इसका ग्राउंड है यह राइट आउट यह लेफ्ट आउट इन रेफ्ट आ ब्रोल्स पूर्ट एंट आउट्न हर से यह ग्रोन तो ये जो है इसका ground होगा तो एजी करके भी लिखा है जी बोले तो ground आपको बताया था मैंने ठीक है अब बाकि ए एंटी लिखा तो ये एंटिना का रहे गा यहाँ पर यहां पर देखे मैंने आपको आपको प्छली वीडियो में बताया था बाकि इसमें लिखा हुआ है वोल्यूम जो यह स्विच है बाकि जो यह स्विच आप देख रहें ना इसके ज़िश्ट बगर में लिखा है मोड का स्विच है नेक्स्ट का प्ले को एन प्रिवियस का और यहां पर इसमें कुछ लिखा हुआ है देखिए अब यह क्या है मैं यहां पर आपको मिलेगा देखिए यह वाला जो है करेक्टर का पूरा एक जो खुला पॉइंट है यहां पर भी मिलता आपको लाइन बोल तो अब यह जो इदर पर लिखा है 5y gnd 12 तो यहां पर फाइब उल्ट आप इसको दे सकते हैं तो यहां से इस तरी के से कोडिंग्ग पढ़ते हैं और यह जो निसान है ये एंटेना का निसान आपको बताव में आपको के नहीं दिख्या दिया होगा फिर से बताता हूं लाइन बोलतो लेफ्ट इन गाउंड जी एंड बोलतो ग्राउंड आर आई एन बोलतो राइट इन यहांसे इंपूट सिगनल आपका करेगा इस खुली वायर से बाकि यह फाइव वोल्ट ड्राउंड और 12 वोल्ट में दिया ग स्थास ठीकर और दूसरे में दिखाता हम आपको पर यहां पर दिख्ये यह करेक्टर तो हぁफ लिखावा हम मिलेगा आपकोUh करके अब इस किट पर हम देख लेते हैं यहां पर क्याकर लिखा हूए यह एक जगए यहां पर आउनों यह किट पहले पता एक किसी चिपको बथ में इलिखा आशल्ट पहाँ जो है जो बाहर से आटसोर्स जो हमारा यह जैक है यह एक न्यक्टर हम भले जैग में इन्पूट करें रहे यहां पर इंपूट करें एक ही बात है बाकि जहां पर बैटरी का जुड़ेगा ठीक है और जहां पर वी ठीक है इसमें डिफ्रेंस आपको बता देता हूं कहीं पर यह आपको भी लिखा मिलता है तो इसका मतलब आप समझ लिजिए यहां से हमारा हमारा वोल्टेज इंपूट होईगी और वहां पर बैटरी का हमारा एंपूट या आउट-पूट हो सकता है ठीक है बी और फिमा अप अंतर समझ लिजिगा और आइसी विगर inverse आपको वी सी सी देखने को मिल सकता है ठीक है वी सीसी उसका मतलब भी पॉस्टिव ही होता है वी सीसी ठीक है वहाँ पर भी आपका पॉस्टिव वहाँ पर लगेगा ठीक है कहीं कहीं पर वी सीसी लेखा रहेगा कहीं पर भी लिखा रहे सकता है कहीं पर भी लिखा रहे सकता है जहां पर भी वहाँ पर battery VCC पर भी आप positive दे सकते battery का ठीक है अब यहाँ पर यह तो complete आपको बता दी है basic चीज़े हैं यार काफी सारे लोगों को पता नहीं होता है इसलिए मैं आपर video बनानी पड़ रही हुए जित कर रहे थे भाई बना दो बना दो वीडियो फिर भी मुझे बनानी पड पर ढल नहीं है और बाकि यहां से इंपूट होगा लेफ्ट राइट यह इंपूट होगा यह तो आउट पूट लिखा तो यह जो बचे लेफ्ट रैट की है आणी यहे इंपूट के ठीक है और ग्राउंड का निशान ऐसा भी होता है इस तरीके का आप देख लिजे ती उ देखने के लिई मिल यहां पर l और यहां पर लिए है लिए ळेसमें सकते हैं इसल्ए यहां पर लग्ल रेगे हटीक है अगर यहां पर L और N की जिगह प्लस और मैनेस लिखा रहता है तो इसका मतलब समझ लीजिए यहां पर प्लस और मैनेस हमारा कनेक्ट होता और प्लस मैनेस के बगल में भी लिखा रहता है कि कितने वोल्ट हमने देना है ठीक है यह चीज हमने समझ ली अब एक चीज और मैं ब किवीडी की ही किट है तो इसमां बता देता हूं, सिंपल से अब देखिए वहाँ पर उनके उस्มें दो कनेक्टर थे-एक यहां पर था- यहां पर तो एक कनेक्टर अपर पावर का है, वहाँ पर सिंपल लिखाऊऊ Гाँ उसमें, remote यहां पर लिखा रहेगा अब ठीक है यहां पर इंपूट करा उन्होंने वह कहारे की कपेस्टर में स्पार्क कर रहा है तो उनके लिए है भाई आउट्पूट में एक बार वोल्टेज चेक कर लें कपेस्टर चार्ज हो रहे हैं तो कोई बात नहीं है कभी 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 क्या होता न कपेस्टर डिकिर्फ डिशार्ज घ्राज भी हो जाएं कुई बात नहीं कोई भी सौक्स्टिंग नहीं आ रही आप स्वोकिस थे पहले आप शेरीज में में चेक करोगे कि मोरा कुछ नहीं है आपके कपेस्टर हमां चार्ज हो रहे हैं और output में आप सबसे पहले देखो output में आपको कितना current मिला है GND वोले हैं तो ground आपको बताया था ground और voltage में रखके आप चेक करो या फिर इन capacitor पर चेक करो इन capacitor पर तो आपको high volt मिलेगी जैसे की इन पर आप DC 1000 पर सेट करके इन पर चेक करना ठीक है यह high volt के capacitor है क्योंकि यहां से direct AC input अभी हो रही है अब इन में जो है आपको जो capacitor की दीतनी भी value लग रही है उस हिसाब से multimeter को सेट करें जैसे यह capacitor में लिखा हुआ है मैंने अपने दूसरे चैनल की home page में वीडियो लगा के रखी है component को बारी की से चेक कैसे कैसे चेक करें और sorting को कैसे निकाले ठीक है सारे component आप में चेक करें डायोड वगरे सारी चेक कर लिए अब आपका कहीं पर फॉल्ट नहीं मिला डायोड फॉल्ट नहीं मिला तो लास्ट में IC को निकाल के आप देख लें यह कब जब sorting आ रही है बिलकुल डैड पड़ा है तो component आपको देखने है फ्यूज चेक करना यह फ्यूज का है ना ठीक है यह इस तरीके का भी फ्यूज आपको देखने के लिए मिल सकता और सिंपल से ऐसे भी फ्यूज होगता है इस टाइप के मैं दिखा हूं आपको इस टाइप के भी आपको फ्यूज देखने के लिए मिल सकते हैं तो सब कु इसे कॉमन चीजा बता दी हैं बाकि डिर्टली आप जो है ने हैं अभी सीखना चाहरें तो आपको step by step शुरुआज से सीखना पड़ेगा बेसिक चीजा मैं बता सकता हो सुरुआज से कोई कोर्स वगर आपको करना हो तो इसके लिए मैं इस पेसली के भी जब भी कोर्स शुर क्लिए गूलत